होगा, मैंने बोला था, मैंने आपको बताया कि जो लिगेंड है उसके ऑर्बिटल और जो पी है इसके ऑर्बिटल्स के दरमियान सबसे बेहतरीन ओवरलैपिंग होगी, क्योंकि फोर पी एक्सेस के ऊपर लाई कर रहा है और लिगेंड ने भी लिगेंड है वो अमोनिया की जगह फ्लोरीन आ जाएगा जो कि वीक लिगेंड है। अब होगा क्या, होगा ये कि ये जो एनर्जी का गैप है, ये वाला, ये एनर्जी का गैप अब कम होगा in case of, in case of C O F six minus three complex. अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन। मैं हूं मोहम्मद वकास, आपका केमिस्ट्री टीचर। हमारा chemistry of coordination compound chapter चल रहा है और हमने ना प्रीवियस दो लेक्चर्स में VBT को सीखा था, जिसमें मैंने आ, एक लेक्चर में Coordination compound सिक्स जो हैं विद Coordination number 6 उनको एक्सप्लेन किया और एक Coordination number 4 वाला। तो आज हम उससे नेक्स्ट थ्योरी पे मूव करने जा रहे हैं जिसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। अच्छा, इस थ्योरी का नाम ना Ligand Field Theory भी है। इस थ्योरी पे तो मैं बाद में आऊँगा, मुझे 2 से 3 मिनट लिमिटेशंस बताना होंगी जो VBT theory में थी, यानी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में उसकी जो लिमिटेशंस हैं आ, वो मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ। देखें, सबसे पहले तो जो कलर है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है, ये चार चीज़ें मैंने इकट्ठा बोली हैं, इनको एक्सप्लेन नहीं करती VBT। यानी हमारे पास जो लिमिटेशंस हैं, limitations in VBT valence bond theory, तो ये हमारे पास लिमिटेशन में आ, कलर हैं, यानी कलर प्रॉपर्टीज़, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़, इसके अलावा हमारे पास केमिकल रिएक्शंस हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज़, यानी केमिकल प्रॉपर्टीज़ को एक्सप्लेन नहीं करती VBT Coordination compounds की। इसके अलावा जो रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन है, रेट ऑफ केमिकल रिएक्शंस यानी उनकी काइनेटिक, ये एक्सप्लेन नहीं की जा सकती on the basis of VBT। अच्छा, इसमें से भी बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होंगी जो हम MOT की बेस पे एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, उसे फिर हम नेक्स्ट क्रिस्टल फील्ड थ्योरी पे आ, जाके स्टडी करेंगे। तो आ, कुछ और भी ड्रॉबैक से आ, या लिमिटेशंस इन VBT, तो वो क्या थी वो मैं आपको देखें। सबसे पहले अगर हम Coordination number 4 में बात करें, coordination number 4 according to VBT, so हमारे पास दो तरह की ज्योमेट्रीज बनती थी, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री और square planar geometry. Tetrahedral geometry में हमारे पास sp3 हाइब्रिडाइजेशन होती थी इफ यू रिमेंबर, और आ, जो हमारे पास dsp2 हाइब्रिडाइजेशन थी ये हुआ करती थी स्क्वायर प्लेनर में, ये टेट्राहेड्रल में थी, है ना, और ये हमारे पास स्क्वायर, स्क्वायर प्लेनर में थी। तो ये आ, दो ज्योमेट्रीज हमारे पास बना करती थी Coordination number 4 में। अच्छा, इसमें एक चीज़ है, जब तक हमें ज्योमेट्री पता ना ना हो, यानी आ, आपका कोऑर्डिनेशन जो कंपाउंड है वो टेट्राहेड्रल है या स्क्वायर प्लेनर है, आप उसको एक्सप्लेन ही नहीं कर पाते on the basis of VBT। सो ये एक ड्रॉबैक था। अच्छा, एक चीज़ और, यहाँ पे जो हमने dsp2, ये मैं सारी लिमिटेशन डिस्कस कर रहा हूँ VBT में, यहाँ पे जो हमने लिखा ना dsp2, तो यहाँ पे तो पी, ती, पी तीनों के तीनों ऑर्बिटल इन्वॉल्व थे, लेकिन यहाँ पे एक पी ऑर्बिटल इन्वॉल्व नहीं है, उसकी नॉन इन्वॉल्वमेंट की वजह क्या है ये भी VBT एक्सप्लेन नहीं कर पाई। अच्छा, एक चीज़ और, जो Coordination number 6 है, बस आखिरी है वो कोऑर्डिनेशन नंबर जो 6 है, अगर हम उसकी बात करें यहाँ पे लिमिटेशन के अंदर, जो coordination compound with coordination number 6 होते हैं, तो वहाँ पे ज्योमेट्री तो एक ही बनती है, ऑक्टाहेड्रल, ऑक्टाहेड्रल, ये भी अगर आपको याद है, है ना, ऑक्टाहेड्रल। ये वैसे मैं हर दफ़ा वाई यहाँ पे लिख देता हूँ, ई होता है basically octahedral. So octahedral geometry में हमारे पास दो तरह की हाइब्रिडाइजेशन आई, आई थी। एक हमारे पास थी डी टू एस पी थ्री और एक थी एस पी थ्री डी टू, यानी एक इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स था, ये इनर ऑर्बिटल था और ये आउटर ऑर्बिटल था। सो ये इनर ऑर्बिटल या आउटर ऑर्बिटल क्यों होते हैं, आ, इसको थोड़ा सा हमने तो हाईलाइट किया था on the basis of weak ligand and strong ligand effect, लेकिन बहुत सारे कंपाउंड्स पे जाके ये वाला कॉन्सेप्ट भी फेल हो जाता है, तो ये भी एक लिमिटेशन है। तो ये मैंने सारी अभी लिमिटेशन डिस्कस की हैं। अब हम मूव करेंगे MOT पर कि MOT हमें किस तरह से एक्सप्लेन करती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं इसमें बताता चलूं, जब हम VBT को स्टडी कर रहे थे तो हमने कहा था जो बॉन्ड का नेचर है वो कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड है, यानी लिगेंड का और सेंट्रल मेटल एटम का जो बॉन्ड है वो कोऑर्डिनेट कोवेलेंट होता है। तो आ, हमारे पास जो लिगेंड होता है वो लिवस बेस के तौर पे कोऑर्डिनेशन करता है with the central metal atom by donating its one electron और more than one electron pair. वो डिपेंड करता है कि आपका लिगेंड मोनोडेंटेट है, बाईडेंटेट है, ट्राई है या एक्स्ट्रा है। तो आगे हम मूव करेंगे अब MOT पे, तो इस पे ज़्यादा मैं टाइम नहीं लूँगा। अगर आपको आ, यहाँ तक ये लिमिटेशन समझ आई है तो आगे हमारे लिए MOT को समझना थोड़ा निस्बतन आसान होगा, क्योंकि हमें पता है कि जो प्रीवियस थ्योरी थी उसमें कुछ लिमिटेशंस बाकी थी जो हमने यहाँ पे ओवरकम करनी है। तो स्टूडेंट्स असल लेक्चर की तरफ आते हैं। ये तो मैंने लिमिटेशंस बताई हैं VBT में, तो असल लेक्चर में हम MOT को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो MOT को जो हमारा आ, हम दूसरा नाम देते हैं वो है ligand field theory. इसको हम क्या भी बोलते हैं, ligand field theory. सो इसको हम इस नाम से भी जानते हैं। अच्छा, MOT molecular orbital theory, basically जो VBT है ये भी वेव मैकेनिकल मॉडल है, और जो हमारे पास MOT है ये भी वेव मैकेनिकल मॉडल पे बेस करती है ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन का डुअल नेचर आप सब जानते हैं, पार्टिकल भी as well as wave like nature. So यहाँ पे जो MOT में हम डिस्कशन करेंगे पहले वो हमें समझ आनी चाहिए कि ऑर्बिटल्स जो सेंट्रल मेटल एटम के होंगे और जो लिगेंड्स के ऑर्बिटल्स होंगे उनके दरमियान कोऑर्डिनेशन यानी बॉन्डिंग कैसे होगी। तो आइए देखते हैं। देखें हमारे पास सबसे पहले अगर हम बात करें सेंट्रल मेटल एटम की, यानी हमारा जो मेटल एटम है, मेटल एटम जिसको हम सेंट्रल मेटल एटम कहते हैं, सेंट्रल मेटल एटम, ये और जो हमारा लिगेंड होगा, लिगेंड ये, अब ये आपस में एक बॉन्ड बनाएंगे। वो बॉन्ड कैसे बनेगा देखें, इसके तो होंगे एटॉमिक ऑर्बिटल्स, एटॉमिक एओज, एटॉमिक और वो एस भी हो सकते हैं, वो पी भी हो सकते हैं, वो डी भी हो सकते हैं। जो हमारे लिगेंड्स होते हैं नॉर्मली वो हैब्रिडाइज्ड होते हैं। अगर वो एटम की सूरत में हैं यानी आयन की सूरत में तो वो अनहाइब्रिडाइज्ड हैं, और अगर वो प्योर जो हमारे पास एटम है जैसे fluoride ion, chloride ion, bromide ion, तो वो तो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं। लेकिन जैसे अमोनिया एक लिगेंड है तो वो तो पहले से हाइब्रिडाइज्ड है, तो इसलिए हम लिगेंड के लिए एटॉमिक ऑर्बिटल का वर्ड नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सिर्फ ऑर्बिटल्स। सो हमारे पास जो सेंट्रल मेटल एटम है उसके ऑर्बिटल्स और यानी एटॉमिक ऑर्बिटल्स और जो लिगेंड है उसके ऑर्बिटल्स, ये आपस में करते हैं ओवरलैप। अब ये चूंकि वेव्स की तरह बिहेव करते हैं, ओवरलैपिंग से इनके दरमियान दो तरह का बॉन्ड बनने की पॉसिबिलिटी है। अगर तो एटॉमिक ऑर्बिटल और जो ऑर्बिटल ऑफ लिगेंड है, सेंट्रल मेटल एटम की एटॉमिक ऑर्बिटल और जो लिगेंड के ऑर्बिटल्स हैं, इनके दरमियान अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कम है तो हमारे पास जो बॉन्ड बनेगा दोनों के दरमियान वो होगा कोवलेंट बॉन्ड। ठीक है जी। सो, आ, पहली चीज, कोवलेंट बॉन्ड कब बनेगा? कोवलेंट बॉन्ड ये तब बनेगा जब हमारे पास मेटल एटम और जो लिगेंड है इनके दरमियान यहाँ पे जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है ये कम हो। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस अगर कम है तो मेटल का और लिगेंड का बॉन्ड कोवलेंट होगा। और अगर यही आ, आ, हमारे पास सेंट्रल मेटल, ये आम कॉन्सेप्ट है केमिस्ट्री में, केमिकल बॉन्डिंग में भी पढ़ाया जाता है कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दो एटम्स के दरमियान ज़्यादा है तो आयनिक बॉन्ड होता है, अदरवाइज वो कोवलेंट होता है। सो मेटल और जो लिगेंड का बॉन्ड है, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस ज़्यादा है तो फिर ये आयनिक बॉन्ड होगा। सो, पहले तो ये चीज़। अच्छा, अब देखें जब atomic orbitals according to MOT overlap करते हैं तो उससे तीन तरह के नए मॉलिक्यूलर हाई एम्पलीट्यूड वेव्स जिनको मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स कहते हैं वो बनते हैं। कैसे, मैं आपको पहले जस्टिफाई करूं। देखें आपके पास एटॉमिक ऑर्बिटल एक है, ये एक दूसरा एटॉमिक ऑर्बिटल है, एटॉमिक ऑर्बिटल कह लें या सिंपली ऑर्बिटल कह लें, ये आपस में ओवरलैप करेंगे। अब ओवरलैपिंग ना दो तरह की होती है, मैं दोनों तरह से आपको शो करके दिखाता हूं। देखें अगर तो ये एटॉमिक ऑर्बिटल जो वेव की तरह बिहेव कर रहे हैं इन फेज आए, इन फेज आए, मतलब एक जो ऑर्बिटल है और दूसरा ऑर्बिटल है उसमें जो क्रस्ट और ट्रफ हैं वो बिल्कुल एक दूसरे के इन फ्रंट हों, तो इस इंटरफेरेंस को हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है। That interference is called constructive interference. और इससे ना हमें बड़े एम्पलीट्यूड की वेव मिलती है। देखिए इनका एम्पलीट्यूड यानी आ, इनकी जो हाइट है वो कम है, यहाँ पे हमें ज़्यादा एम्पलीट्यूड की वेव मिलेगी। इसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल एमओ, ओके। और ये वाला मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहलाता है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो ये आपने बात याद रखनी, मैं आ, आगे एग्जांपल लेके एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले ये चीज़ें आप समझ लें। देखें ये वेव्स आउट ऑफ फेज भी हो सकती हैं, मतलब एक वेव की क्रस्ट और दूसरी की ट्रफ एक दूसरे के आमने सामने आए, तो इस सूरत में वेव्स एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल करती हैं और मिनिमम इफेक्ट हमें मिलता है। इसको हम कहते हैं एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। इनको हम सिग्मा या अगर पाई बॉन्ड है, पाई तो चूंकि बनने का चांस कम होता है हमारे पास जो लिगेंड और सेंट्रल मेटल एटम होता है तो ना होने के बराबर होता है पाई का चांस, तो ये बॉन्ड जो सिग्मा होगा तो हम इसको बोलेंगे सिग्मा स्टार है ये वाला। अगर हम एनर्जी की बात कर लें, एनर्जी डायग्राम की, तो हमारे पास जो ये वाले बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होंगे ये स्टेबल होते हैं, क्योंकि अपने ये एटॉमिक ऑर्बिटल से या ऑर्बिटल से कम एनर्जी पे होते हैं। ये एमओज बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स, ये इनकी एनर्जी ज़्यादा है, इनकी कम है, तो ये स्टेबिलिटी की तरफ आ गए। लेकिन जो इनके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स होंगे ये लोअर हायर एनर्जी होने की वजह से लेस स्टेबल होंगे। ये बात आपने याद रखनी है। आई होप ये क्लियर होगा। अब आ, ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बन रहे हैं, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बन रहे हैं। अच्छा, ये स्टेबल हैं, ये अनस्टेबल हैं, ये बॉन्ड को फॉर्मेशन की तरफ लेके जाते हैं और ये बॉन्ड को डिस्टेबलाइज करते हैं। ये भी बातें आपने याद रखनी है। अच्छा, एक चीज़ और भी पॉसिबिलिटी होती है इन केस ऑफ हमारे पास जो Coordination compound है कि जो एटॉमिक ऑर्बिटल है सेंट्रल मेटल एटम का, वो लिगेंड के साथ इंटरफेयर ही ना करे, तो इस सूरत में वो नॉन बॉन्डिंग, जिनको हम लॉन पेयर्स कहते हैं, वो रह जाएंगे, तो इनकी एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं आता। यानी जो हमारे पास नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं, ये समझे नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, यानी नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जिनको हम लॉन पेयर्स कहते हैं, तो इनकी एनर्जी उतनी ही रहती है जितने एटॉमिक ऑर्बिटल्स की एनर्जी होती। तो पहले तो ये कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अब हम इसी चीज़ को अप्लाई करेंगे एक एग्जाम्पल लेके Coordination compounds पे, तो आइए उसको जस्टिफाई करते हैं। तो स्टूडेंट्स, एग्जाम्पल्स हम लेते हैं दो, लेकिन मैं एक एग्जाम्पल को जब एक्सप्लेन करूंगा तो दूसरी आपको खुद से ही समझ आ जाएगी। तो लेक्चर में दो एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन हम एक्सप्लेन एक ही को करेंगे, थोड़ा सा डिफरेंस मैं आपको बता दूंगा। तो आइए देख लेते हैं। देखें, हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं C O N H three six और इस पे चार्ज है प्लस थ्री। अब सबसे पहले तो आप कोबाल्ट की कॉन्फ़िगरेशन लिखें। देखें, कोबाल्ट हमारे पास है 27 आर्गन और इसके बाद यहाँ हमारे पास डी ऑर्बिटल्स हैं थ्री डी, और ये पांच डी जनरेट एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं, और इसके बाद हमारे पास फोर एस है एंड then हमारे पास फोर पी है, ये तीन होते हैं डी जनरेट। ओके, हम यहाँ पे ये चूंकि आपको पता है छह लिगेंड्स हैं, तो हम Coordination number 6 की बात यहाँ पे करेंगे। Coordination number 6, तो हमारे पास ज्योमेट्री कौन सी होगी? बिल्कुल एग्जैक्टली ऑक्टाहेड्रल होगी। तो Coordination number 6 में हम जा रहे हैं। तो देखें यहाँ कोबाल्ट की अगर कॉन्फ़िगरेशन की बात की जाए, 18, 18 और ये दो 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 और ये 27। अब जब ये अपनी प्लस थ्री, यहाँ पे कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, ये प्रीवियस लेक्चर्स में भी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो इलेक्ट्रॉन जो निकलेंगे, पहले तो ये दो निकल जाएंगे, ये खाली हो जाएगा और एक इलेक्ट्रॉन ये, तो ये मैंने प्लस थ्री कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट लिखी है। अब अब एक चीज़ याद रखनी है आपने, जो हमारे पास Coordination number 6 वाला कंपाउंड होता है, मैंने अभी बता भी दिया आपको, उसकी ज्योमेट्री हमारे पास ऑक्टाहेड्रल है। ये सेंट्रल मेटल एटम है, इस तरह छह लिगेंड्स जुड़े होते हैं, जिनमें से ये जो हमारे पास लिगेंड्स हैं ये एक ही प्लेन में होते हैं और ये जो दो हैं ये आउट ऑफ द प्लेन होते हैं। एक चीज़ आपने और स्टूडेंट्स याद रखनी है, ये जितने भी लिगेंड्स होते हैं ना ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, ये अगेन मैंने वाई लिख दिया, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री, ये जितने भी लिगेंड्स होते हैं ये एक्सिस के ऊपर लाई करते हैं। याद रहे, मैं फिर से बता रहा हूं, ये एक्सिस के ऊपर लाई करते हैं। लाइक सपोज कर लो ये एक्स एक्सिस के ऊपर लाई कर रहा है, ये वाई पे, तो ये किस पे, जी पे, ये सारे एक्सिस एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर होते हैं, 90 डिग्री के जाविये पे होते हैं, यानी एंगल पे होते हैं। तो अगर यहाँ पे सारे जो लिगेंड्स हैं, ये ओवरऑल सारे लिगेंड्स एक्सिस के ऊपर लाई कर रहे हैं, तो मुझे बताएं कहाँ पे रिपल्शन ज़्यादा होगी या कहाँ पे रिपल्शन को चलें छोड़ देते हैं हम, कहाँ पे ओवरलैपिंग ऑर्बिटल्स की जो सेंट्रल मेटल एटम के हैं और जो लिगेंड के ऑर्बिटल्स हैं वहाँ पे ज़्यादा होगी। तो ऑब्वियसली लिगेंड के और मेटल एटम के ऑर्बिटल्स के उन ऑर्बिटल्स के दरमियान ओवरलैपिंग ईजिली होगी जो एक्सिस के ऊपर होंगे। अब देखें, अगर हम बात करें ये डी जो हमारे पास ऑर्बिटल्स होते हैं, D basically D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square और डी जी स्क्वेयर हैं। अब ये जो दो हैं ना, ये एक्सिस के ऊपर होते हैं। अगर आपको इनकी शेप्स का पता है तो ये वाले एक्सिस के ऊपर लाई करते हैं और ये बिटवीन दी एक्सिस होते हैं, ये वाले बिटवीन एक्सिस हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट बातें यहां पे शुरू हो रही हैं और ये ऑन एक्सिस हैं। अब अब लिगेंड ने कहां अप्रोच करना है आके, एक्सिस के ऊपर, इसका मतलब ज्यादा ओवरलैपिंग डी में से इनके साथ होगी और कम ओवरलैपिंग या ना होने के बराबर ओवरलैपिंग इनके दरमियान होगी। तो ये वाले नॉन बॉन्डिंग रहेंगे, नॉन बॉन्डिंग, और ये बॉन्डिंग रहेंगे, इनमें से फिर बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग दो होंगे, है ना। अब ये तो हुआ डी वाला मसला हल। अब अगर हम बात करें इसमें एस की, अब एस जो बेसिकली तीनों एक्सेस पे हो सकता है, एक्स एक्सेस पे, वाई एक्सेस पे और जी पे, स्फेरिकल होता है, तो इसका मतलब इसके साथ भी ओवरलैपिंग अच्छी खासी होगी। और पी जो होते हैं ये basically P X, P Y और पी जी हैं। अगर आप चेक करें ना, सबसे बेहतरीन जो ओवरलैपिंग है, सबसे बेस्ट जो ओवरलैपिंग है लिगेंड्स की और सेंट्रल मेटल एटम के ऑर्बिटल्स की, ये बेस्ट जो ओवरलैपिंग है वो पी जो सेंट्रल मेटल एटम का है उसकी और जो हमारे पास लिगेंड्स हैं उनकी, यानी इनकी लिगेंड्स के साथ सबसे बेस्ट ओवरलैपिंग होगी, उसके बाद एस की होगी और देन इनकी होगी। इनकी क्यों है? क्योंकि ये दो एक्सेस पे एट अ टाइम होंगे, देखो ये, और ये भी कॉलर टाइप होता है स्क्वायर, तो लेकिन एक्सेस पे तो है ना ओवरलैपिंग यहाँ पे, तो आपने याद रखना है ओवरलैपिंग डी में से सिर्फ किनकी होने जा रही है, इन दो की, एस मुकम्मल एक ही है ओवरलैप करेगा, और जो हमारे पास पी हैं ये सबसे बेस्ट ओवरलैपिंग करेंगे with with central metal atom जो उसके ऑर्बिटल्स हैं, सॉरी विद लिगेंड्स जो उसके ऑर्बिटल्स हैं। ठीक हो गया। अब अब देखें जी, हम इसकी थोड़ी सी ज्योमेट्री बनाने की कोशिश करते हैं, एनर्जी डायग्राम जिसको हम कहते हैं। तो ये हमारे पास है जी D orbitals of the central metal atom, जिनको हम थ्री डी बोल रहे हैं। ऑलराइट, इससे थोड़ी सी ज़्यादा एनर्जी पे हमारे पास फोर एस है, ओके, और इससे ज़्यादा एनर्जी पे हमारे पास फोर पी है। तो ये हम आप इस तरह बना लोगे, ठीक हो गया। अब जो हमारे पास लिगेंड्स है ना वो निस्बतन स्टेबल हैं, क्योंकि उनके जो आ, अगर अमोनिया लिगेंड आ रहा है तो आपको पता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है अमोनिया में, तो वो तो जो एस है वो टू एस है और पी भी टू पी है, तो वो तो लो एनर्जी पे है ना, तो आप इसलिए उनको लो पे छः आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, तो ये हमारे पास हैं लिगेंड्स। अब आप इनमें इलेक्ट्रॉन भी फिल कर लें, आपको पता है आ, हर लिगेंड के पास देने के लिए एक लॉन पेयर है, तो दो दो इलेक्ट्रॉन है हर लिगेंड के पास, तो ये इलेक्ट्रॉन आप लिख लो। यहाँ पे आप एनर्जी डायग्राम बना लोगे, ये हमारे पास एनर्जी ग्राफ होगा, ऑलराइट, यानी नीचे से ऊपर एनर्जी बढ़ रही। अब क्या होगा, अब डी वाले भी इलेक्ट्रॉन आप लिख लें, देखें ये मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे दो हैं, एक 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 और ये एक। यहाँ पे हमारे पास कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है और ये वैसे खाली पड़ा है पहले फोर पी पी। अब क्या होगा, मैंने बोला था, मैंने आपको बताया कि जो लिगेंड है उसके ऑर्बिटल और जो पी है इसके ऑर्बिटल्स के दरमियान सबसे बेहतरीन ओवरलैपिंग होगी, क्योंकि फोर पी एक्सेस के ऊपर लाई कर रहा है और लिगेंड ने भी एक्सेस के ऊपर अप्रोच करना है, तो ओवरलैपिंग सबसे ज़्यादा अच्छी यहाँ पे होने वाली है। तो यहाँ पे हमारे पास सिग्मा बॉन्ड बनेगा, किस किस के दरमियान जी? हाँ जी बिल्कुल, हमारे आ, जो सेंट्रल मेटल एटम है उसके पी ऑर्बिटल और लिगेंड के दरमियान यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड बनेगा, हम इसको बोलेंगे सिग्मा पी। ठीक है जी, ये हुआ क्या, सिग्मा पी। पी क्यों बोला, क्योंकि ये पी ऑर्बिटल इन्वॉल्व है और इधर से लिगेंड के, तो ये सबसे लोएस्ट एनर्जी पे सबसे स्टेबल है। इसके बाद मैंने बोला था एस की ओवरलैपिंग कदरे बेहतर होगी, लेकिन आ, जो फोर पी है उससे कम होगी। तो यहाँ पे आप ये थोड़ा सा ज़्यादा एनर्जी पे चला जाएगा, तो यहाँ पे आप एक बना लीजिए, ये एक ही है ना, तो इसको हम बोलेंगे सिग्मा, चलिए मैं इसके ऊपर लिख देता हूँ सिग्मा एस। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। अब अब इसके बाद जो ओवरलैपिंग मैंने बोला डी के पाँच हैं, ये वाले और ये, तो ज़्यादा ये इन्हीं की होगी, ये दो हैं तो दो की ओवरलैपिंग होगी, तो यहाँ पे आप बना लें वो भी। तो ये हमारे पास वो दो हैं जिनकी ओवरलैपिंग हो रही है। हम इनको बोलेंगे, आपको पता है हम इनको सिग्मा डी बोलेंगे, तो इनका नाम होगा सिग्मा डी। ठीक हो गया। इनको आ, आ, जो हमारे पास ये होते हैं ये टी से भी रिप्रेजेंट किए जाते हैं, ट्रिपली डी जनरेट, इनको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, इनको ई से, वो मैं नहीं यहाँ पे लिख रहा, आप इनको सिंपली ये भी लिख सकते हैं sigma P, sigma S, sigma D. इनके कोरेस्पॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल भी होंगे। अगर तीन बॉन्डिंग हैं, तीन से मुराद मेरा पी, एस और डी है, इतने ही तीन पी ही एंटी बॉन्डिंग होंगे। तो वो कैसे बनेंगे देखें, वो यहाँ पी ये वाला और इधर से ये लिगेंड, ये एंटी बॉन्डिंग हमारे पास होंगे तीन, तो इनको हम क्या नाम देंगे जी, एग्जैक्टली हम इनको बोलेंगे सिग्मा स्टार पी। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी तरह एस के कोरेस्पॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग होंगे ये वाले, इनको हम बोलेंगे sigma star S. Hopes हो कि ये भी क्लियर होगा। अब इसके बाद आ, इनके कोरेस्पॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग होंगे दो और वो होंगे सिग्मा स्टार डी। ठीक है जी, तो ये भी हो गया हमारे पास। मैंने आपको बोला था ये ओवरलैप नहीं करेंगे, ये तीनों ओवरलैप, तो ये नॉन बॉन्डिंग रहेंगे और इनकी एनर्जी मैंने बोला था नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल की एनर्जी उतनी ही होती है जितनी एटॉमिक ऑर्बिटल की। तो ये जो तीन हैं ये नॉन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं जो डी से ही आगे बने। तो ये भी हमारे इन, इनके नाम है D X Y, D Y Z और डी जी एक्स। इनके साथ लिगेंड ऑर्बिटल इसलिए ओवरलैप नहीं करते क्योंकि ये एक्सिस के दरमियान है और लिगेंड ने एक्सिस के ऊपर आना होता है, तो इसलिए ये ओवरलैप नहीं करते। तो अब देखें ये जो हमारे पास बने हैं इनको हम कहते हैं बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, जो ऊपर बने हैं इनको हम कहते हैं एंटी बॉन्डिंग। ये कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बन रहे हैं, ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बन रहे हैं, ये स्टेबल हैं, ये अनस्टेबल हैं, ये बॉन्ड फॉर्मेशन करवा रहे हैं, ये बॉन्ड को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। क्लियर? ये लोअर एनर्जी पे, ये हायर एनर्जी पे, तो ये बातें। अब आता है आखिरी मरहला जो कि है फिलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन का। फिर मैं अगली बात पे आता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट रह गई है। तो इलेक्ट्रॉन फिलिंग बड़ी सिंपल है। देखें यहाँ पे आपने सारे प्रिंसिपल अप्लाई कर देने, Aufbau principle, Pauli's exclusion principle और Hund's rule. So when you are filling the electrons, so यहाँ पे देखें आप यू हैव टू, अगर आप टोटल कैलकुलेट करो ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स हैं, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, so we have eighteen electrons here. So अगर आप फिलिंग करोगे तो दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, इसके बाद तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये अठारह। यहाँ पे ना ये जो एनर्जी का गैप है ये सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं आपको बताने लगूं, इसको हम कहते हैं डेल्टा, डेल्टा, डेल्टा नॉट भी कहते हैं, स्टैंडर्ड एनर्जी का जो डिफरेंस है। ये जो डिफरेंस है ये इन इलेक्ट्रॉन्स को यहां जाने पे प्रमोट नहीं करता क्योंकि ये एनर्जी का गैप ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि हमारे पास लिगेंड स्ट्रॉन्ग है, तो लिगेंड स्ट्रॉन्ग होने की वजह से ये एनर्जी का गैप ज्यादा है, तो इसलिए ये इलेक्ट्रॉन ऊपर नहीं जा पाते। तो वो बात क्लियर हो जाती है हमारी इनर और आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स वाली, जो VBT में बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं हो पाई थी, यानी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं हो पाई थी, यहाँ पे हम कर पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इसीलिए तो हम इसको Ligand Field Theory भी कहते हैं, यानी स्ट्रॉन्ग या वीक लिगेंड इफेक्ट को ये बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर पाती है। तो ये जो एनर्जी का गैप है ये डिसाइड करता है कि इन इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पे पेयर्ड रहना है, ये यहाँ पे नहीं जा पाते, इसलिए इसका जो मैग्नेटिक बिहेवियर है मैंने आपको प्रीवियस थ्योरी में भी बताया था, अगर इलेक्ट्रॉन पेयर्ड रहें, देखें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ नहीं देखना आपने, आपने एमओज में देखना है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स या एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल या नॉन बॉन्डिंग में। तो यहाँ पे आप देखो कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, इसका मतलब ये है इसका मैग्नेटिक बिहेवियर डायामैग्नेटिक होगा। ये है क्या? डायामैग्नेटिक, या हम इसको लो स्पिन भी कहते हैं। लो स्पिन इसलिए कहा है आ, क्योंकि यहाँ पे आ, जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऑपोजिट स्पिन से आ रहे हैं, वो एक दूसरे, एक दूसरे की स्पिन को कैंसिल आउट कर रहे हैं, तो इसलिए इसको लो स्पिन कहते हैं। अब मसल आ, मेरा ख्याल है कि यहाँ तक आपको बिल्कुल क्लियरली समझ आ गया होगा MOT के बारे में। स्टूडेंट्स को ये एनर्जी डायग्राम बनाना खासा मुश्किल लगता है, मैंने इसको सिंपली सिंपली एक्सप्लेन करना सिखाया, तो आई होप कि ये आपने सीख लिया होगा। मैंने आपको बोला था एक एग्जाम्पल मैं लूँगा, लेकिन उसके साथ ही दूसरी एग्जाम्पल कवर हो जाएगी। तो मैं दूसरी एग्जाम्पल पे अगर आऊँगा तो आप यहाँ अमोनिया की जगह लिगेंड जो है वो फ्लोरीन ले लें। तो अगर हम यहाँ पे अमोनिया की जगह फ्लोरीन लिगेंड लेते हैं एफ सिक्स, तो यहाँ पे चार्ज माइनस थ्री बच जाएगा क्योंकि फ्लोरीन न्यूट्रल लिगेंड नहीं है अमोनिया की तरह, तो लेकिन कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट वही है, ठीक है। बाकी सारी बातें वही जो जैसे मैंने आपको पहले एक्सप्लेन की हैं, जस्ट यहाँ पे जो लिगेंड है वो अमोनिया की जगह फ्लोरीन आ जाएगा जो कि वीक लिगेंड है। अब होगा क्या, होगा ये कि ये जो एनर्जी का गैप है ये वाला, ये एनर्जी का गैप अब कम होगा in case of in case of C O F six minus three complex. So इसमें ये एनर्जी का गैप जब कम होगा तो ये थोड़ा नीचे बनेंगे, ऑलराइट। सो इससे होगा क्या, ये हमारे पास सिग्मा स्टार डी है, इससे ये होगा चूंकि ये एनर्जी का गैप कम है यहाँ पे, तो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं यहाँ से यहाँ जंप कर सकते हैं, यानी प्रमोट हो सकते हैं। तो यहाँ अगर एक इलेक्ट्रॉन मैं लिखूं, यहाँ पे भी एक, तो दो इलेक्ट्रॉन ऊपर चले गए ना। सो एक इलेक्ट्रॉन ये और एक इलेक्ट्रॉन ये। तो अब जरा आप चेक करो ये क्या होगा, हाँ जी, ये अब डायामैग्नेटिक नहीं रहा, ये पैरामैग्नेटिक हो गया, यानी slightly attract towards magnet. So इसका मतलब इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, तो हम इसको क्या बोलेंगे, ये पैरामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक है, और, और ये हाई स्पिन कहलाएगा क्योंकि इसमें ओवरऑल स्पिन जो इलेक्ट्रॉन की स्पिन है वो कैंसिल नहीं हो रही। देखो ये, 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 ये चार हमारे पास इलेक्ट्रॉन ऐसे हैं जो हाफ फिल्ड हैं या अनपेयर्ड हैं। सो स्टूडेंट्स आई होप ये आपको लेक्चर बिल्कुल क्लियरली समझ आया होगा। एक चीज़ और है, अगर आपने VBT पे मेरे लेक्चर्स नहीं सुने, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ दोनों के, आ, उसमें Coordination number 6 और 4 के, वो भी आप सुन सकते हैं। सिजविक वर्नर थ्योरी ऑलरेडी मैं इसी चैनल पे एक्सप्लेन कर चुका हूँ। इस चैनल को हम MWS Chemistry से लिखते हैं, मोहम्मद वकास सलीम, और आगे मैंने केमिस्ट्री लिखा है, तो ये मेरे अपने नाम से ये चैनल। आ, मैं बिल्कुल उम्मीद करता हूँ कि आपको लेक्चर समझ आया। समझ आया तो लाइक करना बिल्कुल फ्री है, आपने जस्ट थम अप करना है और ये लाइक हो जाएगा। आ, अल्लाह हाफिज़।